Mahatma Gandhi किसमें गए? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। ये 1931 का वही दौर था जब भगत सिंह को फांसी लगने वाली थी। आप अगर यहाँ कहेंगे महात्मा गांधी से गलती हुई तो भी आप सही हैं। महात्मा गांधी जानबूझ के इग्नोर किया तो भी आप सही हैं। महात्मा गांधी चल गए द्वितीय गोलमेज में, इधर भगत सिंह का जान ले लिया है कि महात्मा गांधी ने जानबूझ के मरवाया। महात्मा गांधी अगर हंड्रेड परसेंट चाहते तो बचा लेते। लंदन में इनका जो है रैमजे मैकडोनाल्ड, इसने गोल मेज सम्मेलन बनाया था। गोल जब भी कभी मेज गोल रहता है ना तो सबका मुंह आमने सामने रहता है। गोल मेज इस चीज को दर्शाता है कि हम सब मिलकर डिसीजन ले रहे हैं, समझा गया कि सबका चेहरा आमने सामने रहेगा। तो एक गोल मेज सम्मेलन बुलाया था जिसमें हिंदुस्तान के सारे नेताओं से बात करने के लिए बुलाया था। कब बुलाया था? पहला गोल मेज सम्मेलन 1930। और रैमजे मैकडोनल्ड ने भयंकर इंतजाम कराया था कि कांग्रेस का नेता महात्मा गांधी आएगा, क्योंकि महात्मा गांधी जो बोलते थे देश में वही हो जाता। इरविनवा कहा गांधी जी से, ये बुढ़ऊ लंदन चल जाइए ना, गोल मेज सम्मेलन है, नाश्ता पानी भोज वोज सबका व्यवस्था प्रधानमंत्री मैकडोनल्ड करैले, चल जाइए। तो गांधी कह रहा है, इरविन चचा हम कसम खाते हैं कि हम नहीं जाएंगे, आपको जो उखाड़ना है उखाड़ लीजिए। <laughs> ये बेचारा कहा कि कोई दिक्कत नहीं। और जब उधर रैमजे मैकडोनाल्ड पूरा वीआईपी व्यवस्था नाश्ता पानी सब कराने के लिए बैठा दिया, सब लोग यहाँ सोचा दो तीन गो आदमी गया, बेचारा मैकडोनाल्ड का तो भयानक बेइज्जती हो गया। अब खुद सोचिए ना, मोदी जी डोनाल्ड ट्रंप के लिए गुजरात में स्टेडियम सजा दे और डोनाल्ड ट्रंप में ना आए, अपनी मेहरारू को भेज दे, तो मोदी जी का तो भयंकर बेइज्जती होगा। इसी तरह बेइज्जती हो गया मैकडोनल्ड का। मैकडोनल्डवा फोन करके इरविनवा को गरियाया, रे साला चोट्टा, तोरा से बोले थे ना कि गांधी जी को भेजना है, काहे नहीं भेजा? तो कह रहा महाराज बकस दीजिए, हमारा नौकरी का सवाल है। वो गंधिया यहाँ आंदोलन करके बैठल है। तो मैकडोनल्ड ने कहा कि रे चोट्टा कहीं का, केहू से करके गांधी जी को भेज, है दूसर का गोल में जन होने वाला है उन्नीस सौ इकतीस में, अगर एमे गांधी नहीं गया तो तोरा नौकरी खा जाएंगे। तो बेचारा इरविनवा जो था गांधी जी को फोन किया, ए बुढ़ऊ हमारा नौकरी का सवाल है, आप क्यों अन करके द्वितीय गोल मेल में चल जाइए। तो यहीं पर हुआ, महात्मा गांधी किसमें गए? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। ये 1931 का वही दौर था जब भगत सिंह को फांसी लगने वाली थी और महात्मा गांधी पर लोगों ने दबाव बनाया कि महात्मा गांधी आप कहिए कि अगर भगत सिंह की फांसी को नहीं बख्शा जाएगा तो हम नहीं जाएंगे। महात्मा गांधी ने शर्त में लिख के दे दिया कि आप जितने भी कैदी हैं उन सारे कैदियों को आप रिहा करेंगे। इरविन ने भी मान लिया कि हम जितने भी राजनीतिक कैदी हैं सबको छोड़ देंगे। आप बाबू यहां ध्यान से समझिए, आप अगर यहां कहेंगे महात्मा गांधी से गलती हुई तो भी आप सही हैं, लेकिन अगर आप कहेंगे कि नहीं महात्मा गांधी जानबूझ के इग्नोर किया तो भी आप सही हैं, क्योंकि महात्मा गांधी ने मांगा था कि मुझे सारे कैदियों की रिहाई चाहिए।
और इरविन ने कहा था कि हम जितने भी राजनीतिक कैदी हैं सबे छोड़ देंगे। राजनीति का मतलब होता अनशन करने वाला, हेन तेन वाला को छोड़ देंगे। और भगत सिंह पर तो बम फेंकने का चार्ज लगा था, वो तो राजनीतिक थी नहीं। तो कुछ इतिहासकार ये कहते हैं कि महात्मा गांधी को ये उस उलझा दिया अपने जाल में, जिस तरह से महाभारत में अश्वत्थामा हाथी मरा था और जाके युधिष्ठिर ने क्या बोल दिया द्रोणाचार्य से, क्योंकि युधिष्ठिर तो झूठ बोलते नहीं थे, उन्होंने कह दिया अश्वत्थामा हतो हता। तो द्रोणाचार्य को लगा कि मेरा बेटवा मर गया। और जैसे वो पूछा कि हाथी की बेटा, तो उसने क्या कह दिए कि तले कृष्ण भगवान शंख बजा दिए, गचपचा गया, द्रोणाचार्य हट गए, अर्जुन जीत गए। यही कांड कर दिया था इरविनवा। इरविन ने क्या किया कि उसने कह दिया राजनीतिक कैदियों को छोड़ देंगे, और ये कह के महात्मा गांधी को भेज दिया। महात्मा गांधी चल गए द्वितीय गोलमेज में, इधर भगत सिंह का जान ले लिया। इसलिए लोगों को लगता है कि महात्मा गांधी ने जानबूझ के मरवाया, लेकिन मेरा क्या मानना है, हम इसमें गांधी जी को जिम्मेदार मानते हैं, क्योंकि एक टीचर से गलती हो जाए तो ये अपराध माना जाता है, एक स्टूडेंट से गलती हो जाए तो ये अपराध नहीं है, वो स्टूडेंट है। उसी तरह एक आम इंसान से अगर गलती हो जाए कानूनी पकड़ में तो वो गलती नहीं है। लेकिन आप लंदन से बैरिस्टरी पढ़ के आए थे, वकील बने थे, आप कौन चीज का वकील थे जब आपको इतनी चुकी बात में उलझा दिया? तो यहाँ अगर महात्मा गांधी अगर हंड्रेड परसेंट इफोर्ट करते तो वो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में जाने से पहले भगत सिंह को बचा लेते। और हम यहाँ महात्मा गांधी से कहते कि अगर हम 1930 में रहते, 1931 में, तो हम महात्मा गांधी से ये प्रस्ताव रखते कि आप भगत सिंह को छुड़ाइए और भगत सिंह को अपने साथ लेके जाइए और दिखाइए मैकडोनल्ड को कि हम गांधी के अगर अहिंसकवादी हैं तो भगत सिंह के तरफ बम चलाना भी जानते हैं। ये भारत माँ ने हमारे यहाँ एक से एक वीर को भी जन्म दिया है और ये साधु संतों की भी भूमि है यहाँ पर। लेकिन यहाँ महात्मा गांधी से ब्लंडर हुआ था और हम, मेरे अंदर एक खराबी है, जो सही है वो सही है, भले मेरा दुश्मन भी है तो क्या हुआ, हम उनसे बोलेंगे कि सही है, और अगर गलत है तो हमारा बाबूजी भी हैं तो हम बोलेंगे कि गलत है। हम महात्मा गांधी के एक समर्थन भी हैं और यहाँ हम उनके कट्टर विरोधी भी हैं कि महात्मा गांधी अगर हंड्रेड परसेंट चाहते तो बचा लेते, लेकिन उन्होंने हंड्रेड परसेंट नहीं फिफ्टी परसेंट चाहा। आपको क्या जरूरत था आपको जाने के लिए द्वितीय गोलमेज? मतलब देखो, आपको जब आंदोलन चलाना था तो आप पूरी तरह अस्वस्थ हो गए, पहले गोलमेज में नहीं गए, लेकिन जब भगत सिंह को बचाना था आप लपलपा के चले गए। आप ये भी तो रख देते कि जितने कैदी जब तक रिहा नहीं होंगे तब तक नहीं जाएंगे हम। और वहां जाने के बाद फायदा क्या हुआ? वहां मैकडोनल्ड ने कह दिया कि जिस तरह से मुसलमानों के लिए एक अलग एरिया दे रखे हैं, जहां वो केवल मुसलमान चुनाव लड़ते हैं, उसी तरह दलितों के लिए अलग एरिया देंगे। तो महात्मा गांधी ने कहा कि बकलोल बनता है, तुमने जो मुसलमानों को अलग एरिया दिया है ना, एक दिन वो देश बन जाएगा। और वाकई में अलग देश पाकिस्तान बन गया कि नहीं हो गया? और महात्मा गांधी के अंग्रेज जो थे दलितों को अलग जगह देना चाहते थे, तो महात्मा गांधी ने कहा कि आज़ादी के बाद ये भी एगो अलग देश बन जाएगा, हम तुम्हारी बात नहीं मानेंगे। और ये वापस आ गया जब तक भगत सिंह को फांसी चढ़ा दिया गया था।
तो ऐसा नहीं था कि वो लंदन में गए थे तो चमचागिरी करके आए थे, वो देश को बचा के ही आए थे, लेकिन भगत सिंह को मरता छोड़ दिया था। अगर आप इसे जिम्मेदार कहेंगे तो हम आपके साथ हैं, क्योंकि महात्मा गांधी ने भगत सिंह को बचाने का केवल 50 परसेंट प्रयास किया था, 100 परसेंट प्रयास नहीं किया था। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इसलिए अगर आपको लगता है कि हम अंधा होकर किसी का सपोर्ट करते हैं तो आप गलत हो। समझ में आ गया आपको?